हाई फ्रेंद्स वेलकम पैक तो आज जो हम वीडियो कर रहे है उसका टॉपिक है डॉक्टर सुब्रामन्यम स्वामी जस्टिस पॉर सुशान सिंग राजपूर सेफ फोन लैप्टॉप डेटा और एक्जामन तो येस फ्रेंद्स आपके थूपता चला था कि जो सुब्रामन् पूरा डिटेल में पता करें exactly में वो किस वे से help कर रहे हैं क्या वो CBI inquiry में कोई help कर रहे हैं कि force करने की कोशिश करें कि CBI inquiry जल्दी से जल्दी हो तो ये सब बहुत सारे questions है दिमाग में तो उसके लिए जल्दी से वीडियो देवते हैं और पता करतें exactly क्या हो रहा है पर य और वीडियो देखने के बाद फिर बताएंगे कि हम वें क्या फील हो रहा है और क्या दग रहा है तो फ्रेंज वीडियो देखने से पहले अगर आप इस चानल पर नहीं हो और आपने अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पेले आप जाके नीचे जो बाटन है उस इसको भी हिट कर लो ताकि आपको मारे सारे लू वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं तो चलो फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं हाज का ये वीडियो कर दोकि समें जाने शर्ट मारे से मिल बांगे कि हैं। आपको क्या आपको लग रहे हैं कि क्या आपकी स्टेप्स चल रहे हैं और क्या होना चाहिए कि आप तो मुझे बहुत सालोसी जानते हो मैं एक मोटो पर चलता हूं मनि खावत पर चलता हूं छेड़ो मत छेड़ने के वाद छोड़ो मत अब आमने छेड़ दिया मामला तो छोड़ो मत और छोड़ोंगा इसलिए नहीं क्योंकि जो आपने मुझे बताएं तथ्या अभी इसने क्या काई उस पर नहीं तो जो जिसको कहते हैं लौ में ऐसे आपने जो किता है तो मुझे लगता है कि है होना चाहिए उनकी इतने लाखों में जो प्रश्ण सक्थ हैं जो उनकी सिनमा देखते थे जिस लोग सिनमा वर्ड में भी जैसे शेकर कपूर जैसे लोग समझत थे कि इसका भूरीश बहुत लंबा है बहुत सुदर है वो कट गया बीच में तो यह हमारे देश के लिए नुकसान हुआ है यह सिरफ उसकी जान नहीं गई पर तो देश के साथ एक प्रकास से विश्वास भाट हुआ है कौन है इसके पीछे है कोई यह नहीं कहता हूँ यह नहीं पारएंगे मारी जो गस है और उसके बाद जिनका नाम लेता है वह तो पूलीस का पाम है। वैसे पूलीस को इतना ही बताना की यह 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 पर रामा पेरीसी केस बन जाती है और आप काम करिए नहीं सुनागे तो हम पुर्ट में जाकर आपको सुनवाएंगे जैसे हमने सुनदा केस में किया, सारा देश में भजन मंडली है, सब कहने लगा ने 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 वह ऐसी है, उसकी चर्ट रची नीत यह था, वह था, उसने खुद जैर ले लिया, दुनिया बर की बाते कही हमें उससे प्रभावित नहीं और हम आखिर में सुप्रीम कोड ने हमारी मानी, जज्जेज को भी पटा सकते हैं, परंतो आखिर में हमारी तीन स्थर है, तो एक स्थर में तो जमांदार जज्ज बिल जाएगा, प्रॉक्टर स्वामी, जैसे आपने कहा, और लोग भी कह रहे हैं कि कोई बिना नाम लिए, एक जो फेर मांग है कि CBI investigation हो, कानून की प्रात मिकता है कि अगर किसी भी परदेश में, मुंबई चोड़के, कि अगर प्राइमा फिसाया लगता है कि influential लोग involved हैं, तो CBI जांच होने की संभावना बढ़ जाती हैं, और इस केस में तो कोई संदेह नहीं है, कि अगर जो लो जिस पर मैंने कवरिंग लेटर लिटर लिख कर भीजा है, मैं प्रदान मंत्री को भी एक कॉपी भीजूँगा, क्योंकि सवाल यह है कि आपने अपने जो पूरा शोद और अनुसंदान करके जो आपने चिठी तयार किया है, इसमें आपने सुप्रीम कोट के केसिस का भी ज जो आप कह रहे हैं, कि अब एक विश्वास पैदा करने के नियाए होगा, इसके लिए CBI जो प्रदेश की बाहर है, मैं जानता हूं कि शिवसेना इसके खिलाफ नहीं है, अब कहां गर्स काया है, रिष्टे कहां कहां है, मैं कहां जाओ है, तूनते तूनते तो दस जनम हो एक ही जनम में हमने कई चीजें पकड़ ली, अब देखो राहल राजीव गादी फामडेशन में, इन्होंने ऐसे लोगों से पैसा लिया, जो उसे लेनी कि कोई आउचित्य नहीं थी, तो इसी लिए और इनके परिवार Soviet Rus जब थी, Soviet Rus तब टुकरा टुकरा हो गया है, और जब Soviet Rus थी, तो KGB से पैसा लेते थे, वो किताबों में आ गया है, तो मैं यह कहता हूँ, कि हम लोग आज किसी हालत से मार्क से हटने वाले हैं, आप तो जानते हैं, जब किसी केस लिया, 2G का लिया, हाई कोट में हारे तो सुप्रीम कोट भी जीत गया, हम तो छोडने वाले नहीं है, जब तक यह प्रा एक निरने मनी पहुचेगा, और यह जो चिठी आपने दिया, इसको आप उसको प्रकाशन कर सकते हैं, कि यह सारवजनिक मामला है, और उसमें जो आपने तथे दिये, इसका कोई इंकार नहीं कर सकता है, और मुझे बड़ा हर्श है कि आप इतन जल्दी इतनी आपने अध्यन करके, मंधन करके आपने इसकी सारे केस कोट के इसकी रस निकाल के आपने जोड़ कर बताया है, इसे एक high school student भी यह समझ लेगा कि आपका बाद में रत्या है, बजन है, तो मैं यह कहता हूँ कि हम लोग इसको पॉब्लिक को दिन-पृति-दि कराते रहेंगे, और सब जान लें, महाराष्ट्र में उपर से मीचे तक, यहां केंडर सरकार में, कि इतने अच्छे एक हमारी साधन, हमारी एक जो डाइमंड कहते हैं, वो इतनी जल्दी उभर के आए, एक बियार के गाउं से आए, और बियार से आकर इतनी चंके, और इतन आशा के लोगों के बने इतनी दर्शकें हैं, उसको इस तरीके से मर जाएं, हमें विश्वसी नहीं होता, और जो छोटा मोटा मुझे तथ्य में लिए, कि वो बिस्तर कितना फुट का था, उंचाही में, और पंखा कितना दूर था, छट कितना दूर था, यह सब मिला करके मुझे लगता है, और फिर नौकर जो सुबा जाकर चाही देता है, वो नहीं गया, इनके जो रात को रुके हो गये, तो यह सारे चीजों को मिल करके, हमें पुरा जांच करनी चाहिए, और हमें विश्वास दिलाना चाहिए, कि इस लोग कंत्र में, जो हमारी जो कानून व् विदीव यवस्ता है, इसमें घ्रोसा कर सकते हैं, और इससे हमें ल्याइब सकते हैं. आपने जगाएं भी उसको भेज रहे हैं, और उसमें मैंने एक चंता को कायाता हूं, सीधी बात बोली है, कि आज की बेट में एलेक्टॉनिक एविदेंस बहुत इंपोर्टेंट है, इस पे, कि उनके पचास सिमकार्ड उस हो रहे थे, कितने फोन्स थे, लैपप्स थे, आ रहे हैं, तो इसमें भी कितनी linkages हो रही हैं, पता ही नी चलता कहां कहां है, वो सारा प्रिजर्व हो, सारे passwords प्रिजर्व हो, सब कुछ प्रिजर्व हो, और मुंबई पोले से आशा है कि वो ऐसा कर रहे हैं और वो सारजनिक करेंगे, ये announce करेंगे कि हमने ये कर दिया है, त करेंगे, आगे में से, थैंक यू, थैंक यू, तो फ्रेंस, सुनके तो बहुत मतलब है, ऐसा फील हुआ कि चलो कुछ हो रहा है, कोई तो है, मैं अपनी फीलिंग बता रहे हूं, ये देखके मुझे लगा है, कोई तो है, जो आया है, जो आया हिल्प करने के लिए, जस्ट हो गई है, पहले मुझे इनके बारे में नहीं पता था, आपके थूँ थोड़ी वीडियोज खी उनकी, और अब इस अक्शन से, तो डेफिनेट्ली हो गया, कि he is a very truthful person, वो justice के लिए है, और ये ही एक आया है, जो आगे सामने, और कह रहे हैं, कि हम इस मामले को आगे तक ले बनाया है, जो लॉयर ने ये सब थिया है, इनके लॉयर ने, उसके साथ उन्होंने अपना कवर लेटर भी बनाया, और वो उनमें से एक कॉपी, पी एम मोधी को भी देंगे, ताकि उनको भी पता चले कि, क्या एक्जाटली इनकी स्टडीज के थू इनको पता चला है, और म जो है, उससे तुम लग सकते हो, कोई हाफ हैंगिंग या पता नी, पास्यल हैंगिंग भी होती है, और उसको सुनके तो लगा यार, हम लोग तो बहुत गलत सोच रहे थे, और वो देखने के बाद भी मैं आपको कह रही थी, कि दिमार ये सुनने के बाद इस पर्ट की तो कि नहीं तुम कर दो, ये सुसाइड है, पर दिल मान ही नहीं रहा, और अब ये देखके तो ऐसे ऐसे कॉन्फिदेंस आ रहा है कि जो दिल बोर रहा था, वो सच है, और इन्हों ने ये बताया भी सिम कार्ट के बार में भी बताया, और का कि भई, ऐसे क्यू हूँ हूँ हू और इसे ये पता चल रहा है कि करबड है, तो बहुत अच्छी बात है कि सुब्रामनीम स्वामी जी अब इसमें लुद देखने शुरू कर दिया है, और वो यही कह रहे है कि मैं शुरू नहीं करता है, अगर एक बार मैं शुरू कर दू, तो मैं उसे खतम करता हूँ, तो य सारे लोग जाएं, वो यूट्यूब पे कोशिश कर रहे हैं, कुछ हो, कुछ हो, मगर इन भाई साब ने को पता था किसे कॉंटेक्ट करना है, उन्होंने सुब्रामनीम स्वामी जी को कॉंटेक्ट किया, उन्होंने सारे फैक्स देखे और का फैक्स बिल्कुल ठीक है, और कोट को इसको सुनना पड़ेगा, जैसो बोरे पायम फैसी हो जाएगा, तो बेसिकली यह कह रहे हैं कि इस इशू यह पूरी इंडिया का इशू है, बिहार से एक जैसे करें डाइमन्ट आया था, उसको आपने खत्म कर दिया क्यों, और उनको और लोगों ने भी इंफर्मे कर सकता, वो सब नहीं हुआ, तो वो पता करना चाहते हैं क्यों, क्या इसके पीछे काफी लोगों का हाथ है, और उनको लग रहा है कि facts correct है, और वो court को involved करेंगे, प्राइम मिनिस्टर कोई भी रखेंगे लूप में, वो इतनी senior position में already है, इतनी activity के बाद definitely कुछ ना कुछ हो अच्छा, उनको लगेगा, oh my god, यह क्या हो गया, यह तो अब सुब्रावानियम स्वामी के पाद चला गया, जो Congress Party से खुले आम लड़ते हैं, जिनको जो बहुत ही माहिर हैं, इन चीजों में, warfare में माहिर हैं, वो लड़ते हैं, जीते हैं, उनको पता है, law कैसे handle करना है, इ हमें यही था डर कि यह बात खतम ना हो जाए, खुशी की बात यह कि बात नहीं खतम होगी, कोट में बात जाएगी और पता चलेगा क्या हुआ, तो काफी अच्छी न्यूज है यह, क्योंकि लोगों को इनसाफ चाहिए था, लोगों को अगर है कि अगर बॉलिवुड में क टैलेंटेड हो और उसे राक्निंग का मत हो, ऐसा ना हो कि जस्ट बिकाज हमारे बाप दादा नहीं है, आप उस बच्चे को आगे ना बनने दे, यह तो गलत बात है, बैट अगर हम मान लो आपका बच्चे को डॉक्टर बनने तो प्रॉल्लम नहीं है, आप अच्छे इंस और प्रफेशन थेंग आपको पेशियों से अबिलिटी से रिलिटिड है, वही बात इंटरफेंट में क्यों नहीं है, अगर आप में अबिलिटी है तो आप आगे क्यों नहीं बन सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों ने चीज़ें इंच्छें कंट्रोल किये उसको हटाना में बता है और किसी कंट्री में मिनिस्ट्री में आपको नहीं नजर आएगी इंडिया में है तो इसको करना उसको फेर बनाने चाहिए प्रोसेस जब कोई होते हैं कई लोग ऐसे बिंदा साके अपना हो कैसे हो जाते से रूल होने चाहिए नहीं हरे को लाइन में लगना पड़ेगा हरे को देना पड़ेगा कमेटी होगी देखेगी किसका अच्छा है और वो चूज करें कि ठीक है आप अपनी बनाने वो ठीक है अपने पैसा लगा करें मगर आप चोर ही नहीं कर सकतें वो तो हरे कमपनी ऐसी है इनकी बडे बडे कमपनी आप्टोच शुक्फलिक्स पीषिओ है हर कोई बोलेड़ यह मै दतारत अब कि किसी की एंटर्वूब्त आपको आपने थूपड़ें पड़ता क्यों आपने जूज नहीं किया आप unnecessary select नहीं कर सकती अगर आपमें ability आपको proof करना पड़ता है क्यों आपने select नहीं किया similarly यहाँ पर भी होना चाहिए system कोई law होना चाहिए अगर उसमें ability है अगर 10 बंदे बैठे तो उन्हों का लगा यह बहुत अच्छित क्यों आप नहीं लेते who are you to decide? मगर एक point है थोड़ी different होती है कि जो companies होती है बड़ी वो publicly traded companies होती है publicly traded companies का मतब उसका जो owner है वो shareholder है इसलिए laws ढंक से चलते हैं और यहाँ पिछे private companies है तो ultimate government को intervene करना पड़ेगा laws बराने पड़ेंगे कि चाहे आपती company private हो या public को कोई फरक नहीं पड़ता यह law है आपको follow करने पड़ेंगे आपको prove करना पड़ेगा वाई आपने इस बंदे को क्यों नहीं लिया? क्यों? अगर reasonably लोगों को लगता है कि आपने घपला किया है तो आपकी prosecute को हो सकते हैं इसलिए आपके laws बनाने पड़ेंगे अगर इसमें अबिलिटी है तो बिलकुल बना चाहिए उसे तो मेरे खाल से अच्छी बात है आज जो भी हुआ यह फ्रेंट्स और इसमें इनोंने एक बात यह बताई थी कि कोई ex-raw के जो हैं उन्होंने नाम भी बताएं कि कौन इसमें हैं तो आप लोग ने वो वीडियो सजेस्ट की वी है तो अब मैं इनीजेटली हम इसके बाद वो देखेंगे पता करने के लिए उन्होंने क्या क्या बताया है तो फ्रेंड्स वेट करना उस वीडियो की और उसमें मिरख्याल से इन्फोमेशन इन डेफ्थ मिलेगी पर ये वीडियो बहुत अच्छी थी बहुत दिल्ग में कॉन्फिदेंस पैदा हुआ है कि जस्टिस के लिए कोई तो है तो बहुत ही अच्छा लगा ये वीडियो द बटन को हिट करो और बेल आइकन को क्लिक करो ताकि आपको मेरा जब नया वीडियो में लगाओं आपको उसके बारे में जल्दी से पता चल जाओ